Hello students, good morning. आज हमें पेज नंबर 135 निकालना है। चलो उस पर देखते हैं। एक्टिविटी, ये एक्टिविटी करनी है स्टूडेंट सबको। आपने पहले बैलेंस बनाया होगा। Mannu and Jaiju put a pencil and geometry box in the two pen of the balance. Which pen will go down? Why? Draw a picture to show it. यहाँ आपको स्टूडेंट स्पेस दिए, वहां पिक्चर बनाना है कुछ इस तरह से। तो यहाँ आपको क्या करना है, पिक्चर बनाना है और दोनों यहाँ आपको पेन्स बनानी है, बैलेंस बनाना है, टू पेन्स बनानी है या, और एक में आपको पेन रखनी है और दूसरे में ज्योमेट्री बॉक्स रखना है, या ऐसे ज्योमेट्री बॉक्स रख देना है ऐसे। तो कौन सा जो बैलेंस करोगे आप, तो कौन सा पल्ला नीचे डाउन होगा, कौन सा होगा? तो आप ये एक्टिविटी करके देखना। ऑब्वियसली जिसका वेट ज्यादा होता है वो पल्ला नीचे होता है, तो किसका होगा स्टूडेंट्स? ज्योमेट्री बॉक्स का। आप दूसरी भी कुछ ऐसी चीजें लो। चलो next, what is heavier? Make pair of different thing and use the balance to decide which is heavier. अभी मैंने आपको बताया स्टूडेंट्स कि आप कुछ डिफरेंट चीजें लो, जैसे कि मैथ्स बुक लो और हिंदी की बुक लो, तो उन दोनों में से कौन सा हैवी है, कौन सा लाइट है। नेक्स्ट आप दूसरा एग्जांपल में दूं तो आप एक ग्लास लो, स्पून लो, ले सकते हो। First guess which thing will take the pen down and then check with your balance. तो स्टूडेंट्स पहले आप गेस करो कि कौन सा पल्ला डाउन होगा और उसके बाद आप बैलेंस से चेक करो। आगे, what is the heaviest? Make groups of three things, for example eraser, ball and paper. चलो पहले तो आपको थ्री ग्रुप्स बनाने हैं स्टूडेंट्स। फॉर एग्जाम्पल एक इरेजर का ग्रुप होगा, बॉल का एंड पेपर का। Use the balance to arrange there in order of weight. और आपको कुछ इस तरह से अरेंज करना है स्टूडेंट्स। देखो या the lightest, the lightest, the one with in between weight, the heaviest.
Complete the table with at least five example. यहाँ फाइव एग्जाम्पल लिखने स्टूडेंट्स, जिसका वेट सबसे कम हो, लाइट हो, जिसका थोड़ा वेट हो और जो वजन में भारी हो, ऐसी चीजें लिख रही हैं। तो मैंने यहाँ लिखा है स्टूडेंट्स स्केल। यहाँ मैंने पहले बॉक्स में कुछ चीजें ली है। पहले तो यहाँ पेपर, इरेजर और बॉल दिया है। देखो पेपर का वेट कितना होता है, एकदम लाइट होता है। फिर इरेजर का थोड़ा होता है, और चलो बॉल, बॉल थोड़ा उससे हैवी है। चलो आगे स्केल, ज्योमेट्री बॉक्स का उससे ज्यादा और बुक उससे भी ज्यादा। नेक्स्ट यहाँ लेते हैं ग्रेप्स का एकदम कम, उससे थोड़ा ज्यादा ऑरेंज का, चलो उससे थोड़ा ज्यादा वाटरमेलन होता है। नेक्स्ट ले माचिस बॉक्स, उससे थोड़ा ज्यादा मोबाइल फोन का, और मोबाइल फोन से ज्यादा लैपटॉप का होता है स्टूडेंट्स। आगे हैंड केयर चीफ, उसका एकदम लाइट। चलो नेक्स्ट शर्ट, उससे थोड़ा ज्यादा, और चलो बेडशीट, उससे थोड़ा ज्यादा। ओके, तो आप ऐसे एग्जाम्पल भी बनाओ। चलो आगे, can you find your own weight using this balance? तो स्टूडेंट्स क्या आप अपना वेट कर सकोगे इस बैलेंस में? ये जो बैलेंस हमने बनाया उसमें कर सकोगे? तो नहीं कर सकोगे क्योंकि हमारा वेट ज्यादा है। चलो next page, making weights. Do this activity in pairs. You need a balance, weight, a cake of soap, यानी कि soap bar, a bar of soap, plastic packets, sands and rubber bands. You can also take help of an older person, older person. तो स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, ये एक्टिविटी करनी है आपको <clears throat> और आपको बैलेंस बनाना है पहले, फिर वेट चाहिए आपको, शॉप बार चाहिए, फिर प्लास्टिक का पैकेट चाहिए, सैंड्स चाहिए, रबर बैंड चाहिए। ये सब चीजों को पहले आप कलेक्ट करो। उसके बाद देखते हैं, चलो get a new cake of soap.
The packets will have a weight written on it. तो स्टूडेंट्स आप क्या करो, नया शॉप, शॉप बार खरीदो, केक ऑफ शॉप मतलब शॉप बार, शॉप साबुन खरीदो, ये देखो पिक्चर में रहा, और उसका वेट कितना है वो उसके ऊपर लिखा होगा। You can use the soap to make your own different weight. हम जो शॉप यूज करते हैं स्टूडेंट्स, उसका जो वेट होता है अलग-अलग होता है। The soap weight blank grams, तो चलो हम यहाँ लेते हैं हंड्रेड ग्राम। ओके, आप कुछ अलग वेट भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ हंड्रेड लेना है हमें। Take a small plastic packet, चलो यहाँ देखो, और एक स्मॉल प्लास्टिक, यहाँ मैंने पहले कौन सी चीजें इकट्ठी करनी है वो बताया। तो क्या लेना है, प्लास्टिक पैकेट्स लेना है। Put in, in one pan of the balance, put the soap in the other pan. यहाँ देखो स्टूडेंट्स, एक में आपको क्या करना है, प्लास्टिक पैकेट्स को रखना है और एक में शॉप को रख देना है। Slowly add sand to the packet till the pans are balance, balance है। आपको क्या करना है, एक में शॉप रखा, एक में हमने प्लास्टिक की ये बैग रखी, पैकेट रखा, तो उसमें सैंड डालना है आपको। यहाँ पिक्चर में देख रहे हो, सैंड डालना है। कहाँ तक डालना है, जब उन दोनों का बैलेंस हो जाए तब तक, ये पूरा कंप्लीटली बैलेंस कर दे तब तक आपको डालना है। Close the packet with a rubber band और string. Now stick a strip of the paper and write hundred gram on it. फिर आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, उसे जब उसका जितना वेट हो जाए तो आपको क्लोज कर देना है पैकेट को रबर बैंड से, ऐसे रबर बैंड से फिट कर देना है। फिर एक क्या लेना है, पेपर लेना है और उसके ऊपर, पेपर के ऊपर लिखना है हंड्रेड ग्राम और उसे फिर चिपका देना है। ओके, क्या करना है आपको, फिर चिपका देना है, उसे स्ट्रिक कर देना है। आगे, if you put the soap and the weight you just made together in a pan, how many gram will both this weight. तो पहले तो स्टूडेंट्स हमने ये जो सैंड बनाया वो कितना बना, शॉप के वेट के जितना। हमारा शॉप कितने का था? हंड्रेड ग्राम का। तो ये भी कितने का बनेगा स्टूडेंट्स? हंड्रेड ग्राम का। तो शॉप कितने का है? हंड्रेड ग्राम का। मानो या या ऐसा बता रहे हैं कि ये शॉप और जो हमने बनाया, दूसरा जो वेट हमने सैंड का बनाया, उन दोनों को एक ही पल्ले में डाल दे। तो how many gram will both this weight, दोनों का वेट कितना होगा स्टूडेंट? इसको भी इस पल्ले में डाल दे तो hundred gram, hundred gram plus hundred gram equal to hundred gram कितना होगा? टू हंड्रेड ग्राम होगा। Now make a different weights 150 gram, 200 gram and 250 gram. You can use soap of different weight for this. तो स्टूडेंट्स आप भी बाजार में जाओ और अलग-अलग वेट के शॉप लाओ, 150 का, 200 का, 250 का। और आप भी ऐसे देखो, यहाँ पिक्चर में बनाया है 150 का, 200 का बनाया है। तो आप भी ऐसे डिफरेंट प्रकार के वेट बनाओ शॉप को यूज करके। ये एक्टिविटी आप घर पे करो। Also make some bigger weight of 500 gram, 1000 gram and 750 gram. और आप क्या करो, बड़े भी वेट जो होते हैं उनको भी बनाओ, जैसे कि 500 ग्राम, 1000 ग्राम यानी कि 1 केजी आगे सिखाया है मैंने, और 750 ग्राम, ऐसे भी आप बनाओ स्टूडेंट्स। जैसे कि हमें 500 का बनाना है स्टूडेंट्स, तो हम, हम क्या करेंगे, 250, 250 ऐसे दो 250 ग्राम और 250 ग्राम ऐसे क्या करेंगे, दो शॉप लेंगे, एक ही पल्ले में रखेंगे, दूसरे में प्लास्टिक बैग रखेंगे और फिर क्या करेंगे, उसमें सैंड डालेंगे और जब तक बैलेंस हो जाए तब उसे क्या करेंगे, रबर बैंड से फिट कर देंगे, फिर ऊपर 500 ग्राम लिख देंगे। करेंगे ऐसा। चलो ऐसे ही 1000 केजी का भी बना सकते हैं हम, 1000 ग्राम यानी कि 1 केजी का भी बना सकते हैं, सॉरी 1 केजी का बना सकते हैं। कैसे कि 500 ग्राम का हम शॉप दे, 500 ग्राम का, तो ऐसे दो शॉप रख दो आप और फिर एक में प्लास्टिक रखो और उसमें सैंड डालो, फिर उसे पैक कर दो।
बैलेंस हो जाने पर उसके ऊपर लिख दो वन के जी ऐसा। सेवन फिफ्टी बनाना है तो एक शॉप आप 500 ग्राम का लो, एक शॉप 250 का लो, दो शॉप एक पल्ले में रखो, एक में प्लास्टिक रख के सैंड डालो उसमें, बैलेंस हो जाए तब उसे रबर बैंड से फिट करके ऊपर चिपका दो लिख के, तो 750 ग्राम भी हो जाएगा। Use your weight to weigh, use your weights to weigh different thing and write in your notebook. तो आप स्टूडेंट्स ऐसे प्रकार के कुछ बनाओ डिफरेंट थिंग्स और आप अपनी नोटबुक में लिखो। चलो नेक्स्ट पेज, चलो practice time. Which pen of the balance will go down, show by drawing an arrow. इसमें क्या करना है स्टूडेंट्स कि आपको पहले तो जो यहाँ वेट दिया है उसका एडिशन करना है और जो एरो डाउन होता है उसके नीचे एरो बनाना है। क्या कराना है? एरो बनाना है। चलो यहाँ देखते हैं, फर्स्ट एग्जाम्पल आपको दिया है कि देखो 25 प्लस 40 तो 65 ग्राम और इसका एडिशन किया 40 प्लस 35 तो 75। चलो वेट ज्यादा किसका है? 75 ग्राम। तो पल्ला नीचे कौन सा होगा, डाउन कौन सा होगा? ये वाला, तो इसके नीचे एरो आएगा। चलो नेक्स्ट, यहाँ देखो 75 75 ग्राम तो 150 ग्राम, यहाँ 140 ग्राम और 35 ग्राम यानी कि 175 ग्राम। चलो यहाँ देखो 150 ग्राम 175 ग्राम। चलो एरो किसके नीचे बनेगा? इसके आगे देखते हैं हम। यहाँ देखो स्टूडेंट्स, आगे यहाँ आप देख रहे हो कि 105 ग्राम और 200 ग्राम यानी 200 300 ग्राम और ये 5 यानी 300, 305 ग्राम। चलो यहाँ देखते हैं 250 ग्राम 150 ग्राम क्या होगा? 400 ग्राम। ज्यादा किसका हुआ? डाउन कौन सा होगा पल्ला? ये वाला, तो इसके नीचे एरो आएगा। नेक्स्ट 55 ग्राम 245 ग्राम 700 ग्राम। चलो एडिशन करते हैं, 700 ग्राम फिर इसका करेंगे 200 ग्राम का 7, उसके बाद 8 9 और ए 55 और 4500 ग्राम होगा यानी कि 1000 ग्राम यानी कि 1 केजी। चलो इसका 600 ग्राम 254 ग्राम यानी कि सेवन, अ, 854 ग्राम। चलो ज्यादा किसका हुआ? 1000 ग्राम यानी कि 1 केजी का।
तो ये वाला पल्ला डाउन होगा। Next page, twenty gram, one hundred ninety six gram. चलो कितना होगा? टू हंड्रेड, कितना होगा? टू हंड्रेड सिक्सटीन ग्राम होगा। एडिशन करेंगे तो ये सिक्स या रहेगा नाइन टेन इलेवन वन और वन कैरी यानी टू हंड्रेड सिक्सटीन ग्राम। चलो इसका वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स ग्राम। चलो पल्ला डाउन कौन सा होगा इसका? Next thirty six gram seventy five gram तो वन हंड्रेड इलेवन ग्राम। इसका वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री ग्राम तो इसका पल्ला भारी है तो इसके नीचे एरो बनाना है आपको। Is the weight on any of the pen equal to one K G gram one kilogram make it. तो आपको लिखना है ये fifty five gram plus two hundred fifty gram plus seven hundred gram equal, यहां ग्राम लिख देना, equal one thousand gram equal one K G. Okay, next how many grams are there in one K G? तो अभी आपको मैंने बताया थाउजेंड ग्राम। ओके, तो आप आगे के टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.